भारत को एक सशक्त और सुरक्षित राष्ट्र बनाने के लिए यहाँ के बहुसंख्यक हिंदू समाज को मुखर और प्रतिक्रियाशील बनाने हेतु भारत रक्षा मंच अपना कार्य कर रहा है, जिससे देश के सभी नागरिकों को समान अधिकार मिले और भारत एक प्रखर राष्ट्र के रूप में विश्व गुरु बने, इसके लिए हम कटिबद्ध हैं। ऐसा आयोजित पत्र परिषद के दौरान भारत रक्षा मंच के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रणजीत सांगले द्वारा कहा गया है। भारत रक्षा मंच एक राष्ट्रव्यापी संगठन है जो सन 2010 से देश भर में अवैध बांग्लादेशी घुसपैठ के विरोध में कार्य कर रहा है। अवैध बांग्लादेशी घुसपैठ के कारण भारत में जनसांख्यिकी असंतुलन निर्माण किया गया है, जिससे देश की आंतरिक सुरक्षा ही खतरे में आ गई है। सन 2012 में असम में पुनः एक बार बांग्लादेशी घुसपैठियों के विरोध में जो आंदोलन शुरू हुआ, उसमें भारत रक्षा मंच ने एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हुए कानूनी लड़ाई लड़ी और उच्चतम न्यायालय ने असम की जनता की मांग की गहराई को समझते हुए एनआरसी की प्रक्रिया के आदेश दिए। सही मायनों में यह प्रक्रिया 2014 के बाद शुरू हुई, जिसमें असम बांग्लादेश सीमा के तारबंदी, सीमा सुरक्षा चौकियां, सीमा सड़कें, फ्लड लाइट्स जैसे कदम केंद्र सरकार द्वारा उठाए गए, जिससे घुसपैठियों के लिए अवरोध निर्माण हुआ। हमारी सीएए की मांग को भी भारत सरकार ने लागू कर दिया और कश्मीर से धारा 370 हटाकर कश्मीर को भारत के साथ संपूर्ण रूप से एक जीव राज्य के रूप में जोड़ने की प्रक्रिया भी हुई। अब हमारी मांग है कि देश में घुसपैठ विरोधी कानून बने, एनआरसी का काम देश भर में हो, समान नागरिक संहिता शीघ्र लागू की जाए और जनसंख्या नियंत्रण कानून अति शीघ्रता से भारत सरकार लागू करे।
राष्ट्रीय अधिवेशन nagpur में 23, 24 और 25 सितंबर को सुबह 11 बजे से 23 तारीख को शुरू होकर शाम को 5 बजे 25 तारीख तक चलेगा। इसमें काफ़ी विषय हैं। भारत की आंतरिक सुरक्षा, इस पर सबसे ज़्यादा चर्चा होगी। फिर जो भारत में बांग्लादेशी घुसपैठ निरंतर होती रही है, वो असम की बॉर्डर सील होने के बाद काफ़ी स्तर पर कम हो गई है, लेकिन एनआरसी केवल असम में लागू हुआ, उसी धारा पर या धरती पर एनआरसी पूरे देश में लागू हो और इसके बाद भारत में उसी तरीके से यूनिफॉर्म सिविल कोड, समान जनहित संहिता भी लागू हो, इसका अनुरोध सरकार से किया जाएगा। इस पर काफ़ी चर्चा सत्र चलेंगे। भारत के हर राज्य से, हर केंद्र शासित प्रदेश से जो अतिथिगण आएंगे उनके साथ चर्चाएं होंगी, परिचर्चाएं होंगी, वरिष्ठ ज्येष्ठ नेताओं का इसमें मार्गदर्शन होगा, इसमें सत्र चलेंगे, इसमें अभ्यास वर्ग होंगे और इसका जो भी अंत में, अ, सार होगा, उसकी एक जो भी रूपरेखा होगी, उसका सार बनाकर ये सरकार को प्रस्तुत किया जाएगा कि ये देश की भावना है कि समान नागरिक संहिता पूरे देश में लागू हो और एनआरसी जैसे असम में लागू हुआ पूरे देश में लागू हो और बांग्लादेशी मुसलमान जो हिंदुस्तान में ठिया डालकर बैठे हुए हैं, जिसका एक परिणाम डॉक्टर नारंग के रूप में हमने दिल्ली में ऑलरेडी देख चुके हैं, वैसा हिंदुस्तान में फिर कहीं ना हो, किसी भी हिंदुस्तानी को अपनी जान गंवाना ना पड़े। इसके चलते भारत में जो बांग्लादेशी एक सोची समझी साजिश के तहत लाए गए, उनको सबको आइडेंटिफाई करके उनको वापस भेजा जाए, डिपोर्ट किया जाए, ये कुछ प्रमुख मुद्दे होंगे।
आज देश के लगभग सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में भारत रक्षा मंच कार्यरत है। सितंबर 23, 24 और 25 को हमारा राष्ट्रीय अधिवेशन स्मृति मंदिर परिसर रेशम बाग nagpur में होने वाला है, जिसमें केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी जी, महाराष्ट्र विधानसभा के अध्यक्ष राहुल नार्वेकर, भाजपा के महाराष्ट्र प्रदेश अध्यक्ष चंद्रशेखर बावनकुले, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के अखिल भारतीय सह प्रचार प्रमुख प्रदीप जोशी, सर्वज्ञ शरद पीठ के शंकराचार्य जगतगुरु पूज्य अमृतानंद देव तीर्थ आदि मान्यवरों की उपस्थिति रहेगी। अधिवेशन में तीन दिन कार्यक्रमों की श्रृंखला चलेगी, जिसमें नए राष्ट्रीय अध्यक्ष और महामंत्री की घोषणा होगी और 24 सितंबर 2022 को सायंकाल साढ़े चार बजे शोभा यात्रा का आयोजन भी किया गया है। कैमरा पर्सन सुभाष बूटले के साथ क्षितिजा देशमुख, BCN news, nagpur.